हाय फ्रेंड्स, तो आज के इस वीडियो में हम लोग चैप्टर फाइव का Subjective Question देखने वाले हैं। जैसा कि हमने पार्ट वन में कुछ क्वेश्चन कराए थे, हमें पार्ट टू में Subjective का कुछ और क्वेश्चन लेकर आए हैं जो कि बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के व्यू से। और यदि आप ऑब्जेक्टिव का जो हम चार वीडियो बनाए हैं नहीं देखे हैं तो जाकर प्ले लिस्ट में देख लीजिएगा, ठीक ना, वहाँ पर आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे और बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उस वीडियो को एक बार जरूर देखना ताकि आपका जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सवाल रहे लगभग उसमें हम करा चुके हैं, ठीक है, उसमें आपका सारा सोल्यूशन मिल जाएगा। आज हम Subjective देखेंगे लॉन्ग क्वेश्चन वाला, ठीक है। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देखो मेहनत करो, जितना भी आप लोग को लगता है कि सर ये इंपॉर्टेंट है आप इसे बनवा दो, तो लगभग लगभग हम सब क्वेश्चन बनवाने के लिए ठान लिया हूँ, ठीक है। बस आप लोग को अब मेहनत करना बाकी रह गया है। तो आज का एक most important Question है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, कि dy by D x निकालें। क्या निकालना है? dy by D x निकाले यदि यदि sine square sine square y plus cos x into y बराबर पाई है, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि हमारे एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा गया है। यदि आप इसको अच्छे से नहीं बनाते हो तो आपका नंबर जानते हो कट जाएगा, ठीक ना। तो आराम से इसको देखना। एक बात और, इसको दो तरीका से बच्चे बनाते हैं, एक गलत तरीका एक सही तरीका। अब गलत तरीका क्या करते हैं ना, वो लोग डायरेक्ट इसको समझेगा नहीं कि क्वेश्चन क्या है क्या नहीं है, उसको बनाना स्टार्ट कर देते हैं तो गलत हो जाता है। लेकिन जो स्टूडेंट थोड़ा दिमाग लगाएगा, थोड़ा सोच समझ करके उसको सोल्यूशन करेगा तो उसका हंड्रेड परसेंट सही बनता है। देखिए इसमें क्या करना है, आप लोग क्या कंफ्यूज करोगे। सबसे पहले तो हमारा मान लो कि ये y बराबर इतना दिया हुआ है तब ना dy by D x निकालना है जी। तो y बराबर क्या दिया है, sine square y plus cos x y बराबर पाई दिया हुआ है, ठीक है। अब देखो साइन स्क्वायर वाई जो है इसको अवकलन करना बहुत ही मुश्किल है, हम इसको अवकलन नहीं कर पाएंगे। क्यों नहीं कर पाएंगे? देखिए यदि हम इसको अवकलन करते हैं तो नहीं हो पाएगा क्योंकि साइन स्क्वायर वाई है, तो साइन स्क्वायर वाई को आप इसको ऐसे लिख सकते हो, साइन वाई का स्क्वायर लिख सकते हो, इसमें कोई गलत बात नहीं है। जब भी अवकलन करना होता है तो आपको बताए हैं पहले भी जब हम चैप्टर में पढ़ा रहे थे इस तरह का क्वेश्चन आया था, तो ठीक है। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं भाई साहब, साइन स्क्वायर वाई को साइन वाई स्क्वायर लिख सकते हैं।
ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब तो इसको dy by D x निकालना है तो इसको x के सापेक्ष अवकलन करना पड़ेगा। चलिए करते हैं x के सापेक्ष। अभी देखिए कॉल आ रहा है, एक बात करते हैं। हाँ जी, हाँ बोलिए, नमस्ते, बोलिए।
हेलो। हाँ सर नमस्ते। सर बोल रहे हैं कि पाँच पॉइंट टू का जो ना नौ और दस क्वेश्चन है ना इसका वीडियो मेरे पास नहीं है थोड़ा भेज दीजिए।
हम्म हम्म। कौन सा 5.2 का, कौन सा 9 और 10 पार्ट 2 है ना?
हाँ हाँ पार्ट टू।
अच्छा चलिए उसको हम सेंड कर देंगे, ठीक है। अभी थोड़ा सा क्लास ले रहे हैं, ठीक है,
ठीक है।
ओके। चलिए x के सापेक्ष अवकलन करने पर, अवकलन करने पर, ठीक है, x के सापेक्ष अवकलन करने पर। चलिए करिए तो ये हो जाएगा dy by D x, इसमें d लगाएंगे तो d sin Y square हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर वाई स्क्वायर बेस बन रहा है तो इसको लाएंगे नीचे, तो ये हो जाएगा डी वाई स्क्वायर। फिर इसको अवकलन करेंगे तो डी वाई स्क्वायर, लेकिन y तो बेस बन रहा है ना, क्योंकि x के सापेक्ष कर रहे हैं, यहाँ पर y है तो y को भी लाना पड़ेगा, और फिर हम कर देंगे dy by D x. इस तरह से होता है। फिर यहाँ पर बात आती है बहुत इंपॉर्टेंट कि cos x into Y को कैसे किया जाए। कुछ बच्चे क्या करते हैं कि cos x को u मान लेते हैं और y को v मान लेते हैं और बना देते हैं, बिल्कुल गलत हो जाएगा। आप अभी बल सॉरी कभी भी आप ऐसा नहीं करना, गलत हो जाएगा, ठीक है ना। इसका सही तरीका क्या है वो हम बताने जा रहा हूं, और ध्यान देना, यहीं पर मेन बात है, ठीक ना, समझ, समझने वाली बात यहीं पर है। इसमें पूरा में d लगा देंगे, d cos x और y को साथ में रखेंगे, दोनों वेरिएबल है, ठीक है। अब देखो cos x into y, x y को क्या करेंगे, बेस बन रहा है, इसको उठाकर लाएंगे नीचे, तो ये हो गया d x into y. अब यहां पर इसको करेंगे d x into y by d x, लेकिन यहाँ पर सारा जो अवकलन का काम हुआ यहाँ पर फिनिशिंग नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि x into Y अब इसको u और v पर तोड़ेंगे तब हमारा काम बनने वाला है, तो इसको क्या करेंगे, u into we पर तोड़ देंगे। चलो यहां से देखो एक स्टेप फिर बढ़ते हैं, dy by D x बराबर, इसको ज्यों का त्यों लिख लो, d Sine y square by d y square d y square by d x और ये d y by d x और प्लस इसको भी जो कहते हैं लिखो d cos x into y by d x into y. अब इसको ब्रेक करिए, x into x into y है और you into we पर तोड़ना है, तो x को u को क्या करते हैं, पहले बाहर और फिर v को डिफ्रेंसिएशन, प्लस फिर y को बाहर और u को डिफ्रेंसिएशन। हमने कर लिया, कोई दिक्कत नहीं है किसी को, सबको समझ में आया, बहुत बहुत बढ़िया। चलो अब आगे बढ़ते हैं, dy by D x बराबर साइन स्क्वायर वाई, मतलब x के पावर n का फॉर्मूला होता है कि n x n minus one, तो पावर वाला पहले लिखा जाएगा तो टू साइन वाई हो जाएगा, वाई स्क्वायर क्या हो जाएगा टू वाई और ये d y by d x plus इसको करिए तो क्या हो जाएगा, इसको करेंगे, हाँ एक बात और ख्याल रखिएगा कि ये जो है ब्रैकेट में रहेगा, ये जो है ब्रैकेट में रहेगा, ठीक ना, इसको you into we पर तोड़े तो इसको ब्रैकेट में रहेगा। तो यहाँ से कॉस एक्स इंटू वाई, यानी कॉस का फॉर्मूला क्या होता है माइनस साइन, तो साइन एक्स वाई हो गया और इंटू एक्स का एक्स और d y by d x का d y by d x plus y का y d x by d x का वन हो गया, ठीक है, इतना आया। अब चलिए क्या करते हैं, अब हम क्या करते हैं कि एक बात और ध्यान रखिएगा, यहाँ पर हमें निकालना था d y by d x, लेकिन हम जो इसको y मान लिए ना, ये बहुत गलत काम किए हैं, क्योंकि इसी में से d y by d x को निकालना है, ये अलग से मान करके आपको कुछ रखने की जरूरत नहीं है, आप इसको ही सॉल्व करके, आप इसको ही सॉल्व करके आपको d y by d x लाना है, समझ गए ना, ये y हमको मानने की जरूरत नहीं है, ओके। और यहाँ पर एक और मिस्टेक हुआ है कि जो बराबर में पाई दिया है इसको हम लोग तो डिफरेंशिएशन करबे नहीं किए, कर दो भाई d by d pi by d x, और पाई मतलब एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी का वैल्यू क्या होता है जीरो, बराबर में लिखो जीरो, ये थोड़ा छूट गया था, बात समझ में आया है ना। अब देखो सिंपल था, जैसे करना था उसे करते आओ, बस यहाँ पर आपको थोड़ा सा बताने की जरूरत था वो आपको बता दिए। अब चलो हमें डी बाई डी एक्स निकालना है, क्या कर लें, आओ हम क्या करते हैं कि पहले इसको मल्टीपल कराते हैं इसमें, तो two sine y into two y d y by d x, और ये देखो प्लस और माइनस माइनस हो जाएगा ना, तो माइनस इसको और इसको मल्टीपल करा दो, ये हो जाएगा sine X y into x d y by d x. अब मा ए, ए प्लस है और ए प्लस है तो plus sine x y into y बराबर में जीरो। अब क्या करते हैं कि a d y by d x है और ए भी d y by d x है, इन दोनों को साथ में इसको बाहर कर देते हैं जीरो को ओ साइड, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, इन दोनों में d y by d x common लेंगे तो d y by d x common लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा two sine y into two y minus यहाँ से बचेगा sine x y into x, ये प्लस इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, minus sine x into y into y. अब ये गुना कर रहा है, इधर आएगा तो भाग कर देगा, तो हम यहाँ पर इसको लिख देते हैं, ठीक है। देखो d y by d x बराबर बराबर में क्या है, माइनस साइन एक्स वाई और इंटू वाई। अब बाटा ये क्या कर देगा, गुना कर देगा तो भाग कर देगा, two sine two sine two y minus sine x into y into x, ये आपका फाइनल रिजल्ट हो जाएगा d y by d x का वैल्यू, ठीक है। समझ में आया, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें आपको समझने वाला बात कहाँ पर था, ए वाला, ये जो देख रहे हैं ना आप, कहाँ पे ए वाला, you into we वाला, और इसमें कोई खास बात नहीं है, ठीक है। इस तरह का क्वेश्चन हम पहले पढ़ाए भी हैं तो वहाँ पर कराए हैं, और अभी देखो लाइट चली गई, ठीक है। तो लाइट चल जाने से वजह से अब वीडियो थोड़ा सा वेट करके बनाना होगा, लाइट तो चला गया, अब क्या किया जाए, चलो कोई नहीं, देखते हैं इसको मिटकाते मिटकाते लाइन आ जाए तो अच्छा है, नहीं तो बाद में वीडियो शूट होगी। ओके, यही थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है लाइट का, और कोई बात नहीं है। लाइव में पढ़ाएंगे तो लाइव में लाइट क्या होती है, कट जाती है, तो अब क्या करें बताओ, सब लोग जुड़े रहेंगे और लाइट कट जाएगी तो प्रॉब्लम हो जाएगा ना, इसी वजह से लाइव नहीं चल पाती है। कोई बात नहीं, ठीक है, वेट कर लेते हैं कि लाइट कब आते हैं, आती है, ठीक है। और बाकी आप लोग को तो हम दिख नहीं रहे होंगे, नहीं दिख रहे होंगे, देखो अब दिख रहे होंगे, ठीक है। तो चलो एक कॉल भी आ गया, इसको रखते हैं, अभी बाद में बात करेंगे। चलो लाइट आ गई, अब चलो अपना आगे काम करते हैं। कितना जल्दी ही लाइट आ गया, अच्छा हुआ। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखा जाए क्या है। सेकंड क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। दो नंबर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग से नहीं बनता है, मेरे को पता है। D y by d x निकाले, D y by d x निकाले यदि y बराबर x plus one by x plus one by x plus one by, नहीं नहीं यहाँ पर ऐसा है क्वेश्चन लिखने में मिस्टेक नहीं होना चाहिए, x sorry x plus one one by x plus one by x plus one by x plus dot dot dot, इस तरह का क्वेश्चन है, ठीक है। अब इस तरह का क्वेश्चन को बनाते कैसे, देखो इस तरह का जब भी क्वेश्चन आए ना तो बिल्कुल फ्री होकर के आप लोग बनाना, बहुत अच्छा तरीका से बन जाता है, ठीक ना। इसमें कुछ नहीं करना है, बहुत ही इजी है, ठीक है। इसमें देखो पहला जो है x उसको लिख लिया जाता है ज्यों का त्यों, ठीक है। पहले तो y है ना, तो y को लिखना जरूरी है, y बराबर x है तो x plus ऊपर में वन है तो वन। अब बाटा वाला देखो x plus one by x one by x plus one by x plus, ऐसा ही मतलब चलते जाएगा, ऐसी तरह से लिखाते जाएगा आगे भी। तो इसको लिख लिया जाता है, अब प्लस ऊपर वाला को भी लिख लिया जाता है, बाटा भी लिख लिया जाता है। अब ये जो है फिर वही काम x प्लस वन बाई, मतलब यही काम जो है फिर से स्टार्ट होते जा रहा है। देखो x plus one x plus one ऐसे ही स्टार्ट होते जाएगा। तो इसको हम लिख लेते हैं, और जो फिर से जो स्टार्ट हो रहा है इसको मान लो कि x प्लस वन को y मान लो, बाटा में जो बच गया इसको y मान लो टोटल को, ठीक है। पहले इस साइड को लिख लो और फिर यही काम बार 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 हो रहा है, तो इसको क्या करो कि y पुट कर लो, हमने इसको y मान लिया, ठीक है। अब इसको सॉल्व करो, y बराबर कुछ नहीं तो वन, वन और x का y का एलसीएम y भाग देंगे y बार में y ले और x ले, x y प्लस इसको भाग देंगे एक बार में x और x से और एक हो जाएगा। इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करा दो, y y y square x y plus one आ गया। हमें निकालना है d y by d x, तो इसको x के सापेक्ष अवकलन कर देंगे, ठीक है। X के सापेक्ष अवकलन करने पर कर दीजिए, क्या हो जाएगा, x के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो d y square by d y d y by d x, u into v पर तोड़ दीजिए, x को बाहर y का डिफ्रेंसिएशन, y को बाहर x का डिफ्रेंसिएशन और plus d one by d x. Y square का हो जाएगा टू वाई D y by d x, x into d y by d x और ये वाई इंटू वन और प्लस से जीरो। अब क्या करते हैं, इसको हम इस साइड लेकर आ जाते हैं, तो two y into d y by d x, ये प्लस इधर आएगा तो minus x d y by d x बराबर ये है बच गया वाई। अब क्या करते हैं, इन दोनों में कॉमन लेते हैं d y by d x, तो ये हो गया टू वाई माइनस एक्स बराबर वाई, तो d y by d x बराबर हो जाएगा वाई बाटा टू वाई माइनस एक्स, ये हमारा आंसर। ठीक है, I hope कि आप लोग को समझ में आया होगा। ठीक है, इस तरह का वीडियो हम पहले भी डाल चुके हैं, देख लेना जाकर वीडियो में जाकर के, ठीक ना, इस तरह का क्वेश्चन हम कराए हैं। चलिए। और।